चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि जब कभी भी आप घर बनाते हैं या इस किसी भी तरीके का स्ट्रक्चर बनाते हैं तो क्या होता है कि ग्राउंड फ्लोर के बाद कुछ plinth हाइट देने के बाद आपको plinth beam दिया जाता है, ठीक है। तो plinth हाइट क्या है, तो plinth हाइट आप अपना अनुसार से दे सकते हैं कि हो सकता है दो फीट, अढ़ाई फीट, तीन फीट, तो उसके बाद से आपको plinth beam देना होता है। मीन्स आपको पूरी तरीके से plinth beam लगेगा चारों तरफ से, और जो plinth beam है उसके उसे भी आप कैटेगराइज कर सकते हैं प्राइमरी बीम और सेकेंडरी बीम, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्राइमरी बीम और सेकेंडरी बीम देकर आप अपने स्ट्रक्चर में चारों तरफ से आपको देना होता है plinth beam. और plinth beam का जो पर्पोजेज होता है, जो इंपॉर्टेंस रहता है एक स्ट्रक्चर में, आपको किस तरीके का इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो उसी को लेकर बात करेंगे और जानेंगे कि क्या इंपॉर्टेंस, कितना इंपॉर्टेंस, क्या पर्पजेज रहता है एक plinth beam को लेकर अपने स्ट्रक्चर में। देखिए दोस्तों, पहला तो ये हो गया कि जितना भी आपका कॉलम है तो plinth ले plinth beam के ऊपर से आपको वर्टिकली आपको लगता है कॉलम, तो हर एक कॉलम को टाई करने के लिए आपको plinth beam का सपोर्ट होगा, क्योंकि जहां पर plinth beam और कॉलम का जंक्शन जा रहा है तो कॉलम जो है plinth beam से थ्रूली जाएगा, ठीक है, तो वर्टिकली जाएगा, इसीलिए हर एक कॉलम को टाई करने के लिए आपको plinth beam एक रोल प्ले कर लेता है। दूसरा है दोस्तों डैम्पनेस, ठीक है। तो एक स्ट्रक्चर को खत्म करने के लिए एक कॉजेज रहता है अपना डैम्पनेस, और डैम्पनेस जो है अपना वाटर कैपिलरी एक्शन के कारण से आपको नमी चढ़ जाता है अपने वाल में, ठीक है। तो plinth beam एक बाउंड्री सर्व कर लेता है, जिसके कारण से जो फाउंडेशन के थ्रू आपका वाटर आता है वाल में, तो वहाँ पर एक बाउंड्री ब्रेकेज कर लेता है अपना plinth beam, जिसके कारण से जो नमी रहता है, वो डैम्पनेस रहता है वाल में, वो नहीं हो पाता है, ठीक है। तो ये प्रिवेंट करने के लिए आपको plinth beam एक तरीके से सर्व कर लेता है। तीसरा नंबर ये है दोस्तों कि कई बार क्या होता है कि क्रैक डेवलप हो जाता है, जो फाउंडेशन नीचे का वाल में होता है या फिर आपका plinth beam से ऊपर का जो वाल रहता है वहाँ पर आपको क्रैक डेवलप हो जाता है वाल में। तो क्या होता है कि अगर फाउंडेशन का क्रैक है तो वो अपना ऊपर तक नहीं चढ़ पाएगा, क्योंकि वहाँ पर जो plinth beam है बीच में, ठीक है, तो उसके कारण से, और किसी भी तरीके का वाल जो ऊपर आपका plinth beam से ऊपर का वाल में क्रैक है तो वो क्रैक आपको फाउंडेशन के नीचे में आपको नहीं जाता है क्रैक। तो क्रैक प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है, तो एक लेयर से दूसरा लेयर में ना चढ़ पाए, वहाँ एक तरीके से जो आपको ब्रेकेज देता है plinth beam, तो वहाँ पर एक plinth beam जो है, जो वाल क्रैक रहता है उसके लिए भी आपको प्रिवेंट कर देता है। तो अब बात कर लेते हैं चौथा नंबर में। तो चौथा नंबर में आपको क्या है कि जब कभी भी भूकंप जो अर्थक्वेक रहता है तो वहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा फोर्स आपको हॉरिजेंटली लग जाता है। तो हॉरिजेंटली जो फोर्स लग, लगता है तो उसे बर्दाश्त करने के लिए, ठीक है, रेजिस्ट करने के लिए आपका स्ट्रक्चर जो है वो स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथफुल होना चाहिए। तो वो स्ट्रेंथफुल आपको स्ट्रक्चर को बनाता है एक plinth beam, ठीक है, किस क्योंकि जो फ्रेम आपका है, कॉलम है, बीम है, तो बीम और कॉलम का पॉइंट है, जंक्शन है, जहां पर आप plinth beam जो है टाई करके रखता है, जिसके कारण से जो स्ट्रक्चर है वो अपना स्ट्रेंथफुल रहता है, ठीक है, जिसके कारण से अर्थक्वेक जो है उस तरीके का फोर्स जो है अपना रेजिस्ट कर लेता है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं पांचों नंबर में। पांचों नंबर में ये है कि दोस्तों सेटलमेंट क्या होता है कि जब कभी भी फोर्स लगता है, लोड लगता है आपको स्लैब के ऊपर में, तो स्लैब से होते हुए आपको कॉलम में लगने के बाद उसके बाद से आपको फाउंडेशन में लगना होता है, तो फाउंडेशन से पहले ही आपको plinth beam वहाँ पर आ जाता है बीच में। तो plinth beam क्या करता है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर देता है, जो लोड रहेगा वो आपको बराबरी से यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर लेता है, जिसके कारण से आपको एक सेटलमेंट होता है, डिफरेंशियल सेटलमेंट, वो नहीं हो पाता आप, आपका स्ट्रक्चर में। डिफरेंशियल सेटलमेंट के कारण से क्या होता है कि एक जगह पर अचानक से लोड लगने पर तो वहीं का जगह पर लोड लगने के कारण से सेटलमेंट ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो उसके वो जगह पर आपका क्या होता है, ज़्यादातर ब्रेकेज हो जाता है और स्ट्रक्चर फेलियर का चांस बढ़ जाता है। तो plinth beam क्या करता है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर देता है आपको फाउंडेशन के नीचे में लोड जाने के लिए, ठीक है। तो ये आपका plinth beam एक तरह से सर्व कर लेता है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए जो लोड लग रहा है आपका स्लैब से होते हुए। तो दोस्तों यही था वो पॉइंट जो आपको plinth beam एक सर्व करता है अपने स्ट्रक्चर में, और एक तरह से योगदान आपको स्ट्रेंथ को लेकर जो ये पूरी स्ट्रक्चर में होना चाहिए वो आपका plinth beam भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर लेता है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर मजबूती करने के लिए आपको plinth beam जरूरी से देना है। और plinth beam का जो अगर स्ट्रक्चर पार्ट बोले कि आपको स्टील डंडी कितना देना है सरिया, तो आपको छः डंडी आप दे सकते हैं, बारह एम एम का चार और दो जो है टेन एम एम का दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप स्ट्रक्चर आप अपना आ, और अगर डायमेंशन का बात करें तो आपको टेन इंची बाय टेन इंची का आपको डायमेंशनली देना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि plinth beam आपका स्ट्रेंथफुल रहेगा और जिसके कारण से जो भी लोड रहेगा, सेटलमेंट के डर, स्ट्रेंथ ना होने का डर, तो ये आप आसानी से बचा सकते हैं अपने स्ट्रक्चर को, ठीक है। तो यही था दोस्तों एक पर्पोजेज, एक इंपॉर्टेंस plinth beam को लेकर। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक को लेकर। इजाज़त दीजिए, तब तक के लिए गुड बाय।